बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि जर्नल वाउचर एंट्री आखिर क्या होती है इसका यूज कहां होता है और इसकी एंट्री किस तरह से पास की जाती है तो मैं आपको बता दूँ जर्नल एंट्री बिजनस के किसी भी ट्रांजेक्शन को अट्जस करने के लिए की जाने वाली एंट्री होती है अगर आप हमारे इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो मैं आपको गैरेंटी देता हूँ कि आपको कभी भी जर्नल एंट्री आपका स्वागत है तो चलिए वीडियो को start करते हैं आप देखेंगे हमने यहाँ पर कुछ questions पहले से ही लिखे हुए हैं जिनके ledgers हमने पहले से ही tally के अंदर बना रखे हैं अगर आपको ledger बनाना नहीं आता तो मैं link को description में डाल दूँगा आप वहाँ से देख सकते हैं हमन 30,000 रुपए का हमने furniture purchase किया है अनुछ furniture house से आप देखेंगे यहाँ पर जो हमने furniture purchase किया है यह furniture हमारी fix assets है यानि इस furniture को हम खरीदेंगे business purpose के लिए अब हम इसकी entry किस तरह से पास कर पाएंगे इसके लिए चले जाते हैं हम लोग tally के अंदर इसके बाद आपको जाना होगा vouchers के अंदर इसके बाद आपको general voucher open करने के लिए अपने keyboard से प्रेस करना होगा F7 जैसे ही आप F7 प्रेस करेंगे आपका general voucher आपके सामने open हो जाएगा तो यहाँ पर हम पहला question solve कर लेते हम furniture purchase कर रहे थे अनुछ furniture house से तो यहाँ पर सबसे पहले हम laser लेंगे furniture का कितने का amount थ हमारा तो 30,000 का हमारा furniture था. स्कैप करके आप पीछे चले जाएए यहाँ से आजए यह balance sheet के अंदर balance sheet में अगर आप देखेंगे तो आपकी current liability 30,000 शो हो रही है current liability 30,000 किस वज़े से शो हो रही है क्योंकि हमारे ऊपर अभी 30,000 रुपे का उधार है तो हम यह उधार किसको देंगे, यानि हमारे उपर जो उधार है वो किसका है, तो इसके उपर डबा क्लिक करिए, यहां से आपको दिखाएगा S&D Creator है, कौन है S&D Creator? अनुच Furniture House, यानि जो हमने अभी Furniture Purchase किया था अनुच से, उसकी payment अभी तक हमने नहीं किया, तो इस व करके आप पीछे आजाएए, इसके बाद अगर आप देखते हैं, यहां पर Furniture Purchase किया था, वो Furniture Purchase किया था, इसको डबल क्लिक करके आप देख सकते हैं, कि आपका Furniture यहां पर आ गया 30,000 रुपे का, इसके बाद आप स्काइप करके पीछे आजाएए, अब हम दूसर 15,000 रुपे का हमने Machinery Purchase की है, रोई Machinery से, तो अब इस entry को कैसे solve करेंगे, जैसे हमने पहली वाले entry पास की थी, सेम उसी तरीके से हम दूसरी entry भी पास करेंगे, तो यहां पर सबसे पहले हम ले लेते हैं, Machinery का Lezer, और Machinery लेने के बाद एंटरपैस कर दीजे, एंटरपैस क की थी, वो Purchase की थी, रोईत से, तो यहां पर हम रोईत ले लेंगे, रोईत Machinery लेने के बाद आप देखेंगे, आपर रोईत क्रेडिट हो गया, और Machinery हमारी debit हो गई, ठीक है, इसके बाद हम इसको एंटर करके पास कर देंगे, इसको भी, एंटर पास करने के बाद आप फ 45,000 का, यह ले लेते हैं, और यहां पर हम क्रेडिट कर देंगे किसको, सुनील टूल्स को, तो यहां पर हम ले लेते हैं सुनील को, सुनील टूल लेने के बाद, आप एंटर प्रेस कर दीजिए, इसकी भी, एंटरी पास कर दीजिए, यहां पर narration लिखना चाहें, तो आप ल हमने ले लिया, और उसको हमने एंटर करके सेव कर दिया, तो यह जो एंटरी थी हमारी चारों एंटरी, इसमें हमने जो परचेस किया है, वो एसेट को परचेस किया है, अब यहां पर आप फिफ्ट क्वेस्टन जो देखेंगे, यहां पर है depreciation of furniture रुपीज 5,000, यानि depreciation हो हमारी 5,000 रुपे की वालू 30,000 में से डिक्रीज हो गई, तो इसके एंटरी हम किस तरह से पास करेंगे, इसके लिए अनोग चले जाते हैं, वापस टैली स्पीन पर, और यहां पर जाने के बाद आपको सबसे पहले लेना है depreciation, depreciation लेने के बाद यहां पर आपको जितना भी depreciation हो रहा है, वो amount type कर देना है, तो 5000 का amount लं टाइब कर देंगे, और यह depreciation किसके ऊपर हो रहा है, तो हम यहाँ पर ले लेंगे furniture, क्योंकि हमारा जो depreciation वो furniture के ओपर आ रहा है, तो हम इसको ले लेगे और यहां पर enter करके सब्चा करे इसको. इसके बाद जो next question है हमारा वो depreciation है machinery के ओपर याणी machinery के ओपर भी हमारा 4000 का depreciation है तो इसके लिए भी आप सेम इसी तरह से entry pass करेंगें यहापर फिर से लेंगे depreciation और depreciation लेने के बाद यह आपर 4000 ले लेगे और enterprise करने के बाद यहापर furniture की जगाद ले लेंगे machinery मशीनरी लेने के बाद आप देखेंगे आपर जो आपका total depreciation है वो 9,000 का है यह तरीके से आपका यह indirect expense है और यहाँ पर आपकी machinery की जो value थी वो आपकी decrease हो गई 56,000 बचिए आपकी value इसके बाद हम इसको भी save कर देंगे save करने के बाद हम वापस चले जाते हैं अपने next question पर आप यहाँ पर आप देखेंगे advertisement expense paid from Mr. Aditya Honor account रुपीज 15,000 यह पंदरा हजार रुपए का जो advertisement expense है वो Aditya Honor ने अपने account से pay किया यहाँ अपने पास से pay किया इसकी entry आप किस तरह से pass करेंगे तो इसके लिए भी आप चले जाएए वापस टेली स्क्रीन पर यहाँ पर ले लिजेए आप advertisement expense अमाउंट था हमारा 15,000 यहाँ बच डाल दीजे 15,000 और यह जो amount था वो किस कर देंगे हमारा यह question भी solve हो गया इसके बाद next question आप देखेंगे वहाँ पर है rent of building paid from Aditya Honor यानि यह जो Aditya Honor था इसी ने ही दोबारा से rent of building भी pay किया है अपने account से 10,000 का तो same as it is इसी तरह से हम इसकी भी entry पास करेंगे इसके रिए वापस ले जाए अपनी टेली स्कीन पर और यहाँ पर अपने expense ले लीजिए यानि हमारा जो rent of building था वो ले लीजिए और rent of building कितने का amount था तो यह था हमारा 10,000 था तो यहाँ पर डाल दीजे 10,000 10,000 डालने के बाद enter प्रेस करिए enter प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप ले लिज़े अधित्या ओनर अधित्या ओनर अकाउंट लेने के बाद आप देखेंगे आपर अधित्या के अकाउंट से जो total amount deduct हुआ यानि जो total amount expense किया गया है वो है 25,000 का यानि 25,000 रुपे आधित्या ने अपने अकाउंट से पे किया है तो हम इसको enter करके save कर देंगे save करने के बाद हमारा जो next question है वो है sold computer Mr. Shaqeel Ahmed रुपीज 23,000 with 2,000 transfer loss on sale in fixed assets यानि कहने का सिधा मतलब यह है कि जो अभी recent में हमने यहाँ पर 3,000 में जिसमें हमें 2,000 का loss हो रहा है तो यह entry आप किस तरह से pass करेंगे इसकी entry दिखा देता हूं मैं आपको वापस चले जाए अपनी टेल स्क्रीन पर और यहाँ पर आप सबसे पहले लेंगे जिसको आप computer को sale कर रहे है यानि जो debit हो रहा है तो debit हो रहा है हमार account तो यहाँ पर जो debit हो रहा है शकील एमत तो यहाँ पर ले लेंगे शकील एमत का laser शकील एमत का laser लेने के बाद अब यह कितने amount से debit हो रहा है यानि हम से कितने amount का purchasing कर रहा है तो यह कर रहा है हम से 23,000 का purchase तो यहाँपर हम थ्वंडी थ्री थाउजंद ड're lira देंगे इसके बाद इसे on account में डाल lg करने के से से कर देंगे यहाँपर हम फिर से debit करेंगे किस्छी सको हम debit करेंगे अपने loss or sell को यानि हमें कितना loss हो रहा है तो हमें zados धुलास हो रहा है 2000 का यहाँपर हम हमसे goods purchase किया वो 23,000 का purchase किया यहाँ पर आप देखेंगे 25,000 यहाँ पर भी show हो रहा है और 25,000 यहाँ पर भी show हो रहा है यानि दोनों का जो balance था वो equal हो गया है इसको आप enter करके save कर दीजे save करने के बाद हम चले जाएए वापस अपने next question की और इसके बाद जो next question है हमारा वो है receive from Mr. Shaqeel Ahmed रुपीज 22,000 यानि Shaqeel Ahmed से हमने 22,000 रुपे receive किया है तो इसकी जो entry है वो general entry में नहीं होगी यह entry हमारी receive entry में होगी तो यहाँ पर हम F6 प्रेस करेंगे F6 प्रेस करने के बाद यहाँ पर हम laser लेंगे किसका जिससे हम receive कर रहे है तो receive कर रहे हैं हम लोग किससे शकील Ahmed से शकील Ahmed से हमने पैसा receive किया है कितना amount receive किया है 22,000 22,000 लेने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो शकील Ahmed का amount balance बचा है वो है 1000 यानी 1000 रुपए भी हमें इससे और लेने है और यहाँ पर debit कौन हो रहा है तो debit हो रहा है हमारा cash यानी cash के माध्यम से हम पैसा receive कर रहे हैं इसके बाद हम इसको enter करके save कर देंगे यानी हमारे प 2000 फ्रॉम शकील Ahmed account to bad debts यानी जो अभी 1000 रुपए हमें शकील Ahmed से लेने थे उसमें से उसने अब हमें बना कर दिया 1000 रुपए देने के लिए अब जो हमारा 1000 रुपए है वो हम bad debts में transfer कर देंगे यानी एक तरीके से bad debts का जो मतलब होता है वो होता है डूब जाना है यानी डू यहाँ पर आपको लेना होगा bad debts bad debts का laser लेने के बाद यहाँ पर अपना amount डाल दीजे यानी आपके कितना रुपए loss हुआ तो 1000 रुपीस का loss हुआ हमारा यहाँ पर आप credit करिए किसको यहाँ पर ले लीजे शकील Ahmed को शकील Ahmed को लेने के बाद जैसी आप enter pass करेंगे तो आप आपको दिखाता हूँ अपनी पूरी balance sheet के यानी हमने जितनी भी transactions की है उसका actual में result क्या आया है स्कैप करके आप पीछे आ जाईए यहाँ पर हम देखेंगे balance sheet पे किया था और 10,000 पे किया था जो 15,000 पे किया था इसने वो advertisement expense पे किया था और जो 10,000 amount पे किया था वो इसने rent of building पे किया था तो इस total जो amount था वो 25,000 का हो गया इसके बाद स्कैप करके पीछे आ जाईए इसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पर liability यानी current liability जो हमें द 25,000 सुनील टूल हाउस को देना हमें 45,000 और सूरज computer को हमें 25,000 यानी इतना amount हमें अभी देना इतनी liability हमारे उपर है यानी इतना उधार हमारे उपर अभी है स्कैप करके पीछे आ जाईए इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ fixed assets यानी हमारी जो संपत्ती है वो कितने की ह तो यहाँ पर आप देखेंगे सामय यहाँ पर जो हमारी current liability 160 है पर यहाँ पर जो संपत्ती है 126 की है वो reason मैं आपको अभी दिखा देता हूँ fixed assets में चले जाते हैं आपने देखा हमने चार चीज़े परचेस की थी जिसमें furniture, machinery और tools computer में हमने purchase किया था लेकिन वो computer हमने sale कर दिया तो यहाँ पर जो हमारे पास total current assets है वो 1,26,000 रुपे की है अब उस computer का क्या हुआ मैं दिखाता हूँ आपको इसके बाद आपके सामने net loss शो होगा आप इसके अंदर जाने के लिए आपको करना क्या है यहाँ पर आपके सामने option ज़र आ रहा होगा change view का या तो आप इस पर click कर दीजे यहाँ आपने keyboard से control plus H दबा दीजे आइस दबाने के बाद यहाँ पर vertical option शो होगा इसके बाद आप enter press करिए enter press करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका 37,000 रुपे loss शो हो रहा है यह किस वज़ा से शो हो रहा है इसके ओपर आप double click करने के बाद आप आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहला जो option है व हमारा पैसा डूबा था इसके बाद depreciation जो हमारा depreciation हुआ हो 9,000 का हुआ है जिसमें machinery और हमारा furniture था इसके बाद आप देखेंगे loss of sale यानि 2,000 रुपे का हमारा loss हुआ था computer को बेजते समय 25 का हमने खरीदा था 30 का हमने बेचा था तो यहाँ पर 2,000 का हमारा loss हुआ था और 1, यह loss हुआ है जो पैसा उसने हमें return नहीं दिया इसके बाद देखेंगे आप rent of building तो यहाँ पर rent of building का 10,000 अमांट पे किया गया है honor के account से तो यहाँ पर जो total expense है उसको अगर हम total करते है तो यह 37,000 रुपे हमारा total expense शो कर रहा है तो यह थी हमारी general voucher की entry अगर वीडियो आप को पसंद आया हो तो चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए धन्यबाद